प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हो आप सभी। Welcome to all of you in my YouTube channel. My name is Ghanshyam Joshi और आज हम करेंगे बच्चों क्लास इलेवेंथ के चैप्टर फोर का क्वेश्चन नंबर बच्चों फिफ्थ करेंगे। प्रीवियस वीडियो में बच्चों हमने क्वेश्चन नंबर फोर तक कंप्लीट कर लिए थे। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। जिन बच्चों ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी वो ज़रूर देखें प्रीवियस वीडियो को। उस वीडियो के बेसिक पे आपको ये वीडियो ज़रूर समझ आ जाएगी। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं क्लास इलेवेंथ के मैथमेटिक्स सब्जेक्ट का चैप्टर फोर और उसका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। चैप्टर का नेम है बच्चों as you know PMI, principle of mathematical induction या गणितीय आगमन सिद्धांत। तो देखते हैं बच्चों इसका फिफ्थ क्वेश्चन। देखिए आप सभी, फिफ्थ क्वेश्चन है बच्चों हमारे पास। लिखता हूं मैं पहले, ncert की बुक प्रीफर की है बच्चों मैंने। One into three plus two into three का स्क्वायर प्लस थ्री इंटू थ्री की cube plus dash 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 plus n into three raise to the power n, right hand side है बच्चों हमारे पास two n minus one, two n minus one, three raise to the power n plus one plus three और डिनोमिनेटर में है अपॉन में बच्चों इसके फोर। तो बच्चों ये हमारे पास क्वेश्चन है। अब देखिए आप, हम क्या करते हैं PMI के अंदर, सबसे पहले n इक्वल वन के लिए राइट हैंड साइड को चेक करते हैं कि वो लेफ्ट हैंड साइड के फर्स्ट टर्म के इक्वल आएगी या नहीं। तो बच्चों n इक्वल वन के लिए four n equal one, right hand side में बच्चों हम n इक्वल वन पुट करेंगे। राइट हैंड साइड देखिए हमारे पास क्या है, टू एन माइनस वन, तो two into one minus one multiply में बच्चों three power one plus one, n plus one लिख रखा है ना, इसलिए मैं वन प्लस वन लिख दूंगा, प्लस में थ्री अपॉन में फोर। तो बच्चों ये बन गया टू वन जा टू माइनस वन, ये तो एक बन गया, इंटू में थ्री का थ्री की पावर वन प्लस वन है बच्चों, यानी थ्री की स्क्वायर है तो ये नाइन हो गया, प्लस में थ्री अपॉन में फोर। तो बच्चों nine plus three twelve upon में फोर, ये क्या आ गया बच्चों थ्री। और फर्स्ट टर्म देखो बच्चों हमारे पास जो क्वेश्चन गिवन है उसकी फर्स्ट टर्म है वन इंटू थ्री, ये इंटू है बच्चों, डॉट जो लगा रहा है मल्टीप्लाई का साइन है, ये वन इंटू थ्री बच्चों थ्री ही होता है। तो ये हमारे पास टर्म क्या आ चुकी है ट्रू। जैसे कि प्रीवियस वीडियोस में मैंने बताया बच्चों आपको कि सबसे पहले n इक्वल वन के लिए चेक करते हैं, वो ट्रू आना चाहिए, फिर n इक्वल के के लिए चेक करेंगे, फिर n इक्वल के प्लस वन के लिए हम प्रूव करेंगे। तो बच्चों n इक्वल के, फॉर n इक्वल के के लिए क्या करते हैं बच्चों, n इक्वल के के लिए इस क्वेश्चन के अंदर जहाँ पर आपको n दिख रहा है वहाँ पे k पुट कर दीजिए। One into three plus two into three का स्क्वायर प्लस डैश डैश डैश। जैसे बच्चों मैंने ये स्टेप छोड़ दिया, छोड़ा नहीं है, ये इस स्टेप के अंदर ही आ चुका है डैश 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 के अंदर, प्लस के इंटू थ्री की power k equal two k minus one Three k plus one plus में थ्री अपॉन में फोर, और इसके ब्रैकेट में क्या लिखते हैं बच्चों हम, लेट इट इज़ ट्रू, ये लिख देते हैं बच्चों हम इसके ब्रैकेट में, और इसे इक्वेशन वन दे देते हैं। अब बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप करने जा रहे हैं हम, n equal k plus one वाला जो स्टेप है, सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप के प्लस वन वाला होता है बच्चों। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको क्या समझाया था कि इस के वाले स्टेप को तो लिखना ही है हमें, के प्लस वन में के वाला स्टेप तो लिखना ही है, like this one into three plus two into three का square plus dash dash plus k into three की पावर के, इतना स्टेप तो लिखना ही होता है बच्चों। इसके बाद हमें क्या करना होता है, ये जो के है इसकी जगह, ये जो के वाला स्टेप है बच्चों, इसमें के की जगह के प्लस वन पुट करेंगे, like this, k plus one three की पावर के प्लस वन। अब बच्चों हमें इक्वेशन वन की हेल्प से हम इसकी वैल्यू पुट कर सकते हैं, इतने की वैल्यू, इतने की वैल्यू देखो क्या है हमारे पास, ये बच्चों two k minus one, two k minus one, three की power k plus one plus three upon में फोर प्लस में है बच्चों के प्लस वन इंटू में थ्री की पावर के प्लस वन। तो बच्चों अब हमें इसकी कैलकुलेशन करनी है। कैलकुलेशन करने के बाद हमारे पास आंसर क्या आना चाहिए, अब क्वेश्चन ये है आपके पास, आंसर आना चाहिए बच्चों हमारे पास, एज you know answer आना चाहिए बच्चों जो हमारे पास ये राइट हैंड साइड है, इसमें अगर मैं n की जगह k प्लस वन पुट करूँ तो क्या बनेगा। यहाँ पे मैं बच्चों n की जगह k प्लस वन पुट करूँ तो क्या बनेगा बच्चों, n की जगह k प्लस वन पुट करूँगा तो two k plus two minus one into में थ्री की पावर बच्चों, इस n की जगह k प्लस वन पुट करूँगा तो k प्लस टू हो जाएगा और प्लस में थ्री और अपॉन में क्या बच्चों फोर। तो हमें इसकी कैलकुलेशन करके बच्चों ये बनाना है, two into k plus two minus one तो वन हो जाएगा बच्चों, तो ये बनेगा टू के प्लस वन, थ्री की power k plus two plus three upon में फोर। तो कैलकुलेशन करते हैं, देखिए ध्यान से, फोर तो बच्चों आ गया एलसीएम, और ये स्टेप मैं सेम लिख रहा हूँ, टू के माइनस वन, थ्री की power k plus one plus three, और ये फोर बच्चों इधर मल्टीप्लाई होगा, four into k plus one, three की पावर के प्लस वन। तो अगर आप ध्यान से देखो तो बच्चों इस स्टेप के अंदर, इस स्टेप में ये लास्ट वाला जो स्टेप है और ये फर्स्ट स्टेप है, इनमें थ्री की पावर के प्लस वन कॉमन आ रहा है, तो मैंने थ्री की पावर के प्लस वन तो कॉमन लिया, और बच्चों उधर क्या रहेगा, थ्री की पावर के प्लस वन कॉमन लूँगा तो टू के माइनस वन, और इधर बच्चों हमारे पास रहेगा फोर इंटू के प्लस वन, तो मैं लिख देता हूँ four into k four k, four into one four. और बच्चों ये जो प्लस का थ्री है, क्योंकि ये हमें चाहिए साइड में, तो ये प्लस थ्री बच्चों इसके साथ में लिख दिया ऐड में, अपॉन में फोर चाहिए और अपॉन में फोर तो है ही बच्चों। अब आप कैलकुलेशन कर लीजिए जस्ट, थ्री की पावर के प्लस वन, ये क्या बन गया बच्चों, टू के प्लस फोर के सिक्स के, और ये फोर माइनस वन तो ये थ्री, और ये प्लस में थ्री एज इट इज़, और बच्चों ये अपॉन में फोर है ना बच्चों, मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ फोर, ओके।
अब देखो बच्चों, ये जो सिक्स और थ्री है इसमें से थ्री क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा। तो थ्री कॉमन आने के बाद के प्लस वन तो है ही बच्चों, तो थ्री की पावर वन और कॉमन आ गई तो क्या बन जाएगा, के प्लस टू बन जाएगा, और ब्रैकेट में बनेगा हमारे पास टू के प्लस वन, क्योंकि थ्री कॉमन लेंगे तो सिक्स थ्री की टेबल में टू पे आता है और थ्री की टेबल में थ्री वन पे आता है, और प्लस में क्या है बच्चों हमारे पास थ्री और अपॉन में क्या है पूरे के फोर। तो बच्चों क्या हमें यही बनाना था, देखिए आप ध्यान से, ये रहा थ्री की पावर के प्लस टू, ये रहा थ्री की पावर के plus two, two into k plus two minus one, two minus one तो वन हो गया, तो टू के प्लस वन, ये रहा बच्चों टू के प्लस वन, और प्लस में three as it is upon में फोर। बस लास्ट में ये आप ये लिख दीजिए four k belongs to capital N, capital N means natural number, N belongs to capital N, this means k भी नेचुरल नंबर पुट करना है और जो क्वेश्चन में एन है बच्चों वो भी नेचुरल नंबर पुट करना है। Then PMI is proved, अतः गणितीय आगमन सिद्धांत सिद्ध होता है या principle of mathematics induction is proved. तो आप इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। बस आपको ये पता होना चाहिए एक और एन इक्वल वन के लिए करेंगे उसे ट्रू लेट करेंगे, सॉरी उस वो ट्रू आएगा, एन इक्वल के के लिए करेंगे उसे लेट इट इज़ ट्रू, माना यह सत्य है, इक्वेशन वन देके एन इक्वल के प्लस वन वाला स्टेप करेंगे, के तक तो लिखना ही है, फिर एक स्टेप एक्स्ट्रा लिखेंगे के की जगह के प्लस वन पुट करके फिर कैलकुलेशन करके एज you know ये वाला स्टेप प्रूफ कर देते हैं। ओके बच्चों, आ गया होगा आपको समझ, आप इसे रिपीट करके भी देख सकते हो या रिवाइंड करके भी देख सकते हो। हाँ जी, अब हम करते हैं बच्चों इसका नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए ध्यान से। सिक्स्थ क्वेश्चन तो इजी है बच्चों, आप कर सकते हो खुद, मैं आपको इसका सेवन्थ क्वेश्चन करवाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए बुक में। हाँ जी बच्चों, सेवन्थ क्वेश्चन है बच्चों हमारे पास। सेवन्थ क्वेश्चन में बच्चों हमें सीरीज गिवन है one into three plus three into five plus five into seven plus dash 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 plus two n minus one two n plus one equal n into four n square plus six n minus one upon में थ्री। तो बच्चों ये सीरीज के लिए हमें PMI principle of mathematical induction prove करना है। तो सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, एन इक्वल वन के लिए, देखिए ध्यान से, एन इक्वल वन के लिए कैसे करेंगे बच्चों, जो राइट हैंड साइड में है एन की फॉर्म में हमें दे रखी है, उसमें एन की जगह वन पुट करो लाइक दिस, एन की जगह one, four into n square, तो बच्चों फोर इंटू वन का square one plus six into n, तो six into one six minus one upon में थ्री।
तो बच्चों ये फोर वन जा फोर प्लस सिक्स, ये बन गया बच्चों four six minus one five upon में थ्री, तो ये नाइन बाई थ्री आ गया बच्चों, नाइन बाई थ्री थ्री होता है। तो ये देखो फर्स्ट टर्म क्या है लेफ्ट हैंड साइड की, वन इंटू थ्री थ्री है, तो बच्चों इसे क्या लिख देंगे हम, ट्रू लिख देंगे। ओके, फिर एन इक्वल के के लिए करेंगे बच्चों, तो ये स्टेप चलता जाएगा, जहाँ पे एन दिखे आपको वहाँ पर के लिख दीजिए बस, dash dash plus two k minus one, two k plus one, हाँ जी, इक्वल में k four k square plus six k minus one upon में थ्री, और इसके ब्रैकेट में क्या लिख देंगे बच्चों, let it is true, let it is true, और इसे इक्वेशन वन दे देंगे। अब इंपॉर्टेंट स्टेप है, देखो बच्चों ध्यान से, के प्लस वन वाला स्टेप है। तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों के प्लस वन पुट करने पर आना क्या चाहिए। तो बच्चों एन की जगह के प्लस वन पुट किया तो ये तो के प्लस वन बन गया बच्चों, और ब्रैकेट में देखो क्या बन गया, फोर के प्लस वन का whole square plus six into k plus one और माइनस वन, और पूरे के अपॉन में कितना बच्चों थ्री, ये बनाना है हमें। ओके, तो देखो बच्चों कैसे बनेगा, n equal k plus one, तो इतना स्टेप तो बच्चों हमें सेम लिखना है as you know, one into three plus three into five plus five into seven plus dash dash plus two k minus one two k plus one. अब देखो बच्चों नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा। नेक्स्ट टाइम मैंने आपको क्या बताया था, जो k होता है उसकी जगह क्या पुट करेंगे, k plus one, like this, two into k plus one और ये minus one as it is, और बच्चों इसकी जगह two into k plus one और प्लस वन, इसे ब्रैकेट क्लोज कर दिया मैंने। अब बच्चों इसकी तो वैल्यू हमारे पास इक्वेशन वन से है, पुट कर देते हैं, क्या है, k into four k square plus six k minus one upon में फोर, सॉरी अपॉन में थ्री है, और प्लस में बच्चों ये है, इसकी थोड़ी सी कैलकुलेशन देखो बच्चों, टू को के से किया टू के, टू को वन से किया टू, टू वन जा टू माइनस वन तो ये प्लस का वन, टू को के से किया टू के, टू वन जा टू प्लस वन थ्री। अब बच्चों हम करेंगे कैलकुलेशन, देखिए ध्यान से, थ्री तो बच्चों एलसीएम आ गया, तो ये जो के है इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, फोर के की cube plus six k square minus k plus, अब ये थ्री इधर आएगा बच्चों, ये लिख दिया मैंने, इसकी कैलकुलेशन कर देता हूँ, टू के को टू के से किया फोर के स्क्वेयर, टू के को थ्री से किया सिक्स के, वन को टू के से किया टू के, वन को थ्री से किया थ्री। हाँ जी, इसके बाद बच्चों ये अपॉन वाला थ्री तो सेम, ये कैलकुलेशन करते हैं, फोर के की cube plus six k square minus k, three को बच्चों अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ, थ्री को फोर से किया ट्वेल्व के स्क्वेयर Six k plus two k हो गया बच्चों एट के, एट के को थ्री से करेंगे ट्वेंटी फोर के, थ्री को थ्री से किया बच्चों हमारे पास नाइन आ गया। हाँ जी, अब देखो बच्चों इसके बाद मैं ये एन इक्वल वन और के वाला स्टेप रफ करूँगा बच्चों, आप ये नोट कर लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। हाँ जी, एक बार एक स्टेप इधर ही लिख देता हूँ, देखिए ध्यान से। तो बच्चों इक्वल में हमारे पास अपॉन में तो थ्री चल ही रहा है, ऊपर है फोर के की cube plus six k square twelve k square eighteen k square, और इसके बाद बच्चों ट्वेंटी फोर के में से के माइनस हो गया तो ट्वेंटी थ्री के और प्लस में नाइन है बच्चों हमारे पास। और ये हमारे पास अब क्यूबिक इक्वेशन बन चुकी है बच्चों। क्यूबिक इक्वेशन के फैक्टर करने पड़ेंगे हमें, ध्यान से देखिए आप कैसे करेंगे। हाँ जी देखिए, अब ये इक्वेशन है बच्चों हमारे पास। क्यूबिक इक्वेशन के फैक्टर आपने नाइन्थ क्लास में भी सीखे थे और टेंथ क्लास में भी सीखे थे। कैसे करते हैं, पहले के की जगह कुछ पुट करके देखते हैं कि जिससे ये जीरो बने। तो बच्चों अगर पुट के इक्वल बच्चों अगर हम माइनस वन पुट करूँ मैं, ध्यान से देखो के की जगह माइनस वन, तो ये बन गया फोर माइनस वन की cube plus eighteen minus one का square plus twenty three into minus one और प्लस में नाइन। तो बच्चों ये बन गया माइनस का फोर और ये प्लस का एटीन, ये माइनस का ट्वेंटी थ्री और ये प्लस का नाइन। तो बच्चों ये कितना बन गया एटीन और नाइन ट्वेंटी सेवन और ये माइनस का ट्वेंटी सेवन, तो जीरो बन गया। सो के प्लस वन, के की जगह माइनस वन पुट करने पे जीरो आया बच्चों, तो so k plus one is a factor. तो बच्चों के प्लस वन क्या आ चुका है, फैक्टर आ चुका है हमारे पास। अब देखो क्या करेंगे, अब इस इक्वेशन के फैक्टर करने हैं तो बच्चों लिखेंगे कैसे, जो के प्लस वन है बच्चों वो इसका फैक्टर है इस पूरी इक्वेशन का, क्योंकि ये क्यूबिक इक्वेशन है बच्चों। या तो आप इसको डिवाइड कर लो के प्लस वन से और जो क्वोशेंट आएगा उसके फिर से फैक्टर कर लो, दो फैक्टर वहाँ से आ जाएंगे, टोटल तीन आएंगे ना क्योंकि क्यूबिक है। या बच्चों मैं एक तरीका बताता हूँ आपको, के प्लस वन हमें फैक्टर पता चल गया तो के प्लस वन को थ्री टाइम्स लिख लो, like this, k plus one, k plus one, k plus one. अब बच्चों देखो यहाँ से ये तीनों फैक्टर है, यहाँ से ये बनाना है तो फोर के की क्यूब बनाना है बच्चों, यहाँ से के से, के को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि फोर के की क्यूब बने, तो फोर के स्क्वायर से। तो वो बच्चों जो डिवाइड करने पर क्वोशेंट आता है वही आ रहा है हमारे पास। अब अब देखो फोर के स्क्वायर को के से किया, फोर के की क्यूब तो आ गया, यानी ये स्टेप तो बन गया। फोर के स्क्वायर को वन से करूँगा बच्चों तो फोर के स्क्वायर, लेकिन हमें चाहिए एटीन के स्क्वायर। This means इसे हमें किससे करना पड़ेगा, फोर्टीन के से करना पड़ेगा, क्योंकि बच्चों फोर के स्क्वायर तो यही बन गया था, टोटल एटीन चाहिए यानी फोर्टीन और चाहिए। तो फोर्टीन के को के से किया फोर्टीन के स्क्वायर, फोर्टीन के को वन से किया बच्चों तो फोर्टीन के, लेकिन चाहिए कितने ट्वेंटी थ्री के। तो बच्चों इसको किससे करना पड़ेगा नाइन से, क्योंकि नाइन को के से करूँगा नाइन के और फोर्टीन के बच्चों ट्वेंटी थ्री के बन गया, और लास्ट वाला स्टेप ऑटोमेटिक बनेगा। ये देखो बच्चों नाइन वन जा नाइन, अपॉन में थ्री है। अब क्या करो आप, के प्लस वन तीनों में या कॉमन ले लो। ये देखो बच्चों हमें के प्लस वन तो चाहिए ही था बाहर, रिमेनिंग क्या रह गया, four k square plus fourteen k plus nine upon में क्या बच्चों थ्री। अब बच्चों ये जो हमारे पास स्टेप है, इस स्टेप से आपको ये स्टेप क्रिएट करना है, ठीक है। देखो कैसे क्रिएट करेंगे। तो k प्लस वन तो बच्चों चाहिए हमें बाहर, उसे तो एज इट इज़ रहने दो, अपॉन में थ्री भी चाहिए उसे भी एज इट इज़ रहने दो। अब देखो बच्चों ध्यान से, सबसे पहले बात करते हैं हमें, ये देखो सिक्स को के से किया सिक्स के और सिक्स को वन से किया सिक्स, तो बच्चों हमें सिक्स के प्लस सिक्स बना लेते हैं पहले। तो ये four k square as it is, इस फोर्टीन के को क्या लिखें बच्चों हम, एट के प्लस सिक्स के, ओके लिख सकते हैं ना फोर्टीन के को। और नाइन को क्या लिख सकते हैं बच्चों, सिक्स प्लस थ्री लिख सकते हैं हम, जिससे ये देखो यहाँ पे अगर मैं सिक्स कॉमन लूँगा तो six into k plus one बनेगा, ये रहा। तो इसके बाद देखिए ये तो एज इट इज़ अपॉन में थ्री, ये के प्लस वन, ये बच्चों फोर के स्क्वायर, और ये जो थ्री है बच्चों ये तो थ्री अपने को नहीं चाहिए, लेकिन एक बार लिख देता हूँ मैं, ये एट के चाहिए as it is, six k इसमें सिक्स के प्लस सिक्स में सिक्स कॉमन आ गया, के प्लस वन बन गया बच्चों, और ये plus three as it is. अब देखिए आप ध्यान से, अब हम क्या करेंगे, अपॉन में थ्री एज इट इज़, बाहर k plus one as it is. अब बच्चों देखो four k square as it is plus eight k as it is और six into k plus one as it is और प्लस थ्री। अब देखो बच्चों हमें चाहिए एक माइनस का वन, क्या चाहिए, माइनस का वन, तो एक माइनस कर दिया बच्चों और एक क्या कर दिया, प्लस कर दिया। तो देखिए ध्यान से, ये k plus one as it is और four k square as it is plus में एट के एज इट इज़, और ये बच्चों जो माइनस चाहिए वो तो साइड में लिख देंगे, और बाकी क्या रह गया, थ्री प्लस वन कितना रह गया बच्चों, फोर, और ये six into k plus one भी एज इट इज़, और ये माइनस वन रह गया बच्चों, ये ऐसे लगा दिया अपॉन में थ्री। एक बार फिर से देखो, फोर के स्क्वायर लिख दिया, एट के लिख दिया, ये स्टेप ये रहा, और ये माइनस वन हमें साइड में चाहिए बच्चों, ये माइनस वन, तो ये माइनस वन लिख दिया साथ में, लेकिन रह कौन सा गया, थ्री प्लस वन, ये आ गया फोर, तो k plus one, four k square plus eight k plus four में फोर कॉमन लो बच्चों आप, क्या रह गया, k square plus two k plus one plus six into k plus one minus one upon में थ्री, और बच्चों फिर ये देखो के प्लस वन, और अगर आप ब्रैकेट में ध्यान से देखो फोर एज इट इज़, और ये क्या बन गया बच्चों, k square plus two k plus one, क्या होता है, के प्लस वन का होल स्क्वायर होता है, प्लस में six into k plus one minus one upon में थ्री। तो बच्चों देखो थोड़ा सा दिमागी क्वेश्चन था कि अब हमको ऐसा बनाना था, इसलिए हमने एक अपनी मर्जी से सिक्स के प्लस सिक्स लिखा फोर्टीन के को, फोर्टीन के को लिखा एट के प्लस सिक्स के, नाइन को लिखा सिक्स प्लस थ्री, ताकि कॉमन ले तो six into k plus one बने। फिर एक माइनस कर दिया, एक प्लस कर दिया, थ्री प्लस वन फोर हो गया और इनमें फोर कॉमन ले लिया, ये हमारे पास के प्लस वन का होल स्क्वायर बन गया। एक बार आप रिवाइंड करके देखोगे वीडियो को फिर से तो आपको और अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा। तो बच्चों ये प्रूफ हो गया। लास्ट में क्या लिखते हैं, के बिलोंग्स टू एन और n belongs to N, capital N for natural numbers, P M I is proved. तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। तो बच्चों अगर हम बात करें सेवन्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद करते हैं बच्चों हम question number eighth. Question number eighth देखिए आप सभी, इसे नोट कर लीजिएगा आप वीडियो पॉज करके। बच्चों अब हम करते हैं एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन है बच्चों हमारे पास one into two plus two into two का स्क्वायर प्लस थ्री इंटू टू का square plus dash dash plus n into two की power n equal n minus one into two की power n plus one plus में टू। तो बच्चों सबसे पहले एन इक्वल वन के लिए चेक करेंगे, एन इक्वल वन, तो राइट हैंड साइड जो है बच्चों हमारे पास उसमें इस एन की जगह अगर हम वन पुट करें तो वन माइनस वन टू की पावर वन प्लस वन प्लस में टू। तो बच्चों वन माइनस वन ये तो जीरो ही हो गया, रह क्या गया सिर्फ टू। और आप लेफ्ट हैंड साइड अगर ध्यान से देखो तो टू वन जा टू ही है, तो इसके ब्रैकेट में क्या लिख देंगे ट्रू। अब एन इक्वल के के लिए करेंगे बच्चों हम, तो one into two plus two into two का square plus dash dash dash, ये स्टेप जो बच्चों इसके अंदर ही आ चुका है, के इंटू टू की पावर के इक्वल के माइनस वन टू की पावर के प्लस वन प्लस में टू, और इसके ब्रैकेट में क्या लिखते हैं बच्चों हम, लेट इट इज ट्रू, और इसे इक्वेशन वन दे दी हमने। और ये जो है बच्चों हमारे पास, अब हमें प्रूव क्या करना है actually, n equal k plus one के लिए यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं four four, n equal k plus one के लिए बच्चों ये स्टेप पहले तो सेम लिखना पड़ेगा जो के वाला लिखा है हमने, k into two plus two into two का square plus dash dash plus k into two की पावर के। हाँ जी, इसके बाद प्लस में क्या लिखेंगे बच्चों, जो ये के वाला स्टेप है इसमें के की जगह क्या पुट कर देते हैं हम, के प्लस वन और टू की पावर भी के प्लस वन, और इसकी बच्चों हम वैल्यू पुट कर देंगे इक्वेशन वन से। क्या है हमारे पास, k minus one टू की पावर के प्लस वन प्लस में टू और प्लस में ये रह गया बच्चों हमारे पास के प्लस वन, टू की पावर के प्लस वन। हाँ जी, अब देखो बच्चों क्वेश्चन ये है कि हमें एक्चुअली प्रूव क्या करना है। क्या बताया था आपको, राइट हैंड साइड में जहाँ एन दिख रहा है वहाँ पे के प्लस वन पुट करने पर क्या आएगा, एन की जगह के प्लस वन पुट करूंगा बच्चों तो ये प्लस वन माइनस वन तो कैंसिल हो जाएगा, ये तो बन जाएगा के, और ये क्या बन जाएगा टू की पावर के प्लस टू बनेगा ना, क्योंकि एन प्लस वन है, एन की जगह के प्लस वन पुट करूंगा, प्लस वन ये रहा पहले से तो टू आ गया, और प्लस में क्या है बच्चों हमारे पास टू। तो ये एक्चुअली हमें क्या करना है, प्रूव करना है। ठीक है, देखो कैलकुलेशन करते हैं, टू की पावर के प्लस वन, टू की पावर के प्लस वन, ये वाला स्टेप में तो आ गया बच्चों कॉमन, यहाँ पे रह गया हमारे पास के माइनस वन, यहाँ पे रह गया बच्चों के प्लस वन, और ये प्लस में टू है बच्चों वो साइड में लिख दिया मैंने प्लस टू। अब देखिए ये टू की पावर के plus one as it is, और ये plus one minus one cancel, के प्लस के क्या हो गया बच्चों टू के, और ये प्लस में टू अलग लिख दिया, ये टू, टू की पावर के प्लस वन और ये सिर्फ टू है तो बच्चों टू की पावर के प्लस टू बनेगा, इंटू में क्या रह जाएगा के और प्लस में टू। तो बच्चों अभी आपको मैंने बताया था क्या प्रूफ करना था, देखो के चाहिए, ये रहा के, टू की पावर के प्लस टू, ये रहा बच्चों टू की पावर के प्लस टू, और प्लस में टू, ये रहा बच्चों प्लस में टू। तो इस तरीके से ये प्रूफ हो चुका है। लास्ट में आप वही लिख दीजिएगा for k belongs to natural number, small n belongs to natural number, P M I is proved, is proved. या हम क्या लिख सकते हैं, गणितीय आगमन सिद्धांत सिद्ध होता है। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन नंबर एट्थ भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, टेंथ, इलेवंथ, ट्वेल्थ। ये जो क्वेश्चन है बच्चों इजी है, इन्हें आप कर सकते हो। मैं आपको करवाता हूँ। अब मेथड जब चेंज होगा, थर्टीन फोर्टीन जो क्वेश्चन है बच्चों उसके अंदर मेथड थोड़ा सा चेंज है, क्योंकि आपको सीरीज प्लस माइनस में ना देके मल्टीप्लाई में आपको सीरीज दी है। हाँ जी, देखिए ध्यान से। अब मैं करवाता हूँ बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बुक में देखिए आप, लिख भी देता हूँ मैं साथ में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है बच्चों हमारे पास one plus three by one. Easy question है बच्चों, देखो ध्यान से, बस सीरीज जो है मैं मल्टीप्लाई में दी है, one plus five by four, one plus seven by nine, dash dash dash. पहले तो प्लस डैश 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 चलता था ना, अब सिर्फ डैश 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 है बच्चों। One plus two n plus one upon में एन स्क्वायर और इक्वल में बच्चों एन प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये बच्चों हमारे पास क्या है, एक सीरीज गिवन है। तो सबसे पहले एन इक्वल वन के लिए चेक करते हैं। याद रखो बच्चों ये सीरीज मल्टीप्लाई में है। अब एन की जगह अगर मैं वन पुट करूं बच्चों तो क्या बनेगा, देखो राइट हैंड साइड में वन प्लस वन का स्क्वायर, तो वन प्लस वन टू का स्क्वायर बच्चों फोर हो गया। और ये फर्स्ट स्टेप देखो one plus three by one, तो थ्री प्लस वन फोर ही हो गया बच्चों, तो ये क्या लिख देंगे ट्रू। अब एन इक्वल के के लिए क्या करेंगे बच्चों हम, one plus three by one, ये स्टेप लिखते जाएंगे के तक, one plus seven by nine dash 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 one plus, हाँ जी बच्चों देखो टू के प्लस वन अपॉन में के का स्क्वायर इक्वल क्या लेट कर लेंगे बच्चों के प्लस वन, एन की जगह के पुट कर रहे हैं whole square, let it is, let it is true, equation number one. अब इसकी वैल्यू, सॉरी वैल्यू नहीं, अभी के प्लस वन वाला step n equal k plus one कैसे करेंगे बच्चों, ये स्टेप तो लिखना ही है इतना। देखिए one plus three by one, one plus five by four, one plus seven by nine dash dash one plus two k plus one upon में के स्क्वायर। हाँ जी, मल्टीप्लाई में क्या आएगा बच्चों, अब देखो आप ध्यान से क्या आएगा। तो बच्चों मैंने क्या बताया था कैसे लिखते हैं कि इस स्टेप में के वाले स्टेप में के की जगह के प्लस वन पुट करने पर जो बनेगा वो आपका नेक्स्ट स्टेप है, और ये प्लस वन अपॉन में के प्लस वन का होल स्क्वायर। अब देखिए याद रखो कि ये मैंने मल्टीप्लाई में लिखा है क्योंकि सीरीज हमारे पास क्या चल रही है बच्चों, मल्टीप्लाई में चल रही है। हाँ जी, अब इसकी वैल्यू तो बच्चों हम पुट कर देते हैं इक्वेशन वन से, के प्लस वन का होल स्क्वायर, और ये बच्चों स्टेप मल्टीप्लाई में लिखूंगा यहाँ पे लाइक this, ये वन एज इट इज, और ये क्या बन गया बच्चों देखो टू के, टू को के से किया टू के, टू वन जा टू प्लस वन, तो ये बन गया बच्चों थ्री अपॉन में के प्लस वन का होल स्क्वायर। अब देखो बच्चों ये के प्लस वन का होल स्क्वायर तो एज इट इज, याद रखो हमें प्रूफ क्या करना है, एन की जगह के प्लस वन पुट करूंगा तो बच्चों ये बन जाएगा k plus two plus one का होल स्क्वायर, यानी के प्लस थ्री का होल स्क्वायर बनेगा। ध्यान से देखो कैसे बनेगा, इस ब्रैकेट में बच्चों के प्लस वन का होल स्क्वायर एलसीएम आ गया, वो वन से मल्टीप्लाई भी होगा, और ये प्लस में two k plus three as it is, ये बच्चों इससे कैंसिल हो गया। इसकी कैलकुलेशन करते हैं, ये क्या बन गया बच्चों, के का स्क्वायर ए प्लस बी की होल स्क्वायर की आइडेंटिटी, के का square plus one plus two k plus two k, और ये बच्चों हमारे पास प्लस में क्या है थ्री। हाँ जी, तो बच्चों ये कैलकुलेशन कीजिए आप। हाँ जी, तो k square as it is, two k two k क्या बन गया बच्चों फोर के, और वन प्लस थ्री क्या बन गया बच्चों हमारे पास फोर। और मैंने क्या बताया था आपको, क्या प्रूफ करना है एक्चुअली हमें, एन की जगह के प्लस वन पुट करने पर ये क्या बनेगा बच्चों, के प्लस टू का होल स्क्वायर बनेगा।
और आप इसे ध्यान से देखो, ये एक्चुअली है क्या, k square plus four k plus four, ये एक्चुअली के प्लस टू का बच्चों होल स्क्वायर ही है। तो इस तरीके से बच्चों ये प्रूफ हो चुका है। मल्टीप्लाई की सीरीज थी बच्चों, इसलिए याद रखो स्टेप मल्टीप्लाई में लिखे जाएंगे। और यहाँ पे आप लिख सकते हो सेम वही, for n k belongs to natural number, n belongs to natural number, PMI is proved. हाँ जी, एक बार आप इसे रिपीट करके देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा। इंपॉर्टेंट स्टेप है बच्चों के प्लस वन वाला, ये जो के वाला स्टेप है ये तो लिखना ही होता है, फिर के की जगह के प्लस वन पुट कर दो। देखो इस के की जगह भी मैंने पुट किया है और इस के की जगह भी मैंने के प्लस वन का होल स्क्वायर, स्क्वायर था तो होल स्क्वायर हो गया। इसकी वैल्यू इक्वेशन वन से पुट कर दी, के प्लस वन का होल स्क्वायर। इसमें कैलकुलेशन करेंगे बच्चों, के प्लस वन का होल स्क्वायर एलसीएम आएगा और इस वन से भी मल्टीप्लाई होगा, बाहर वाला मल्टीप्लाई में था तो इसलिए कैंसिल हो गया। के प्लस वन का होल स्क्वायर में आइडेंटिटी लगा दी, ए का स्क्वायर बी का square two a b, two k और टू के बच्चों four k, one plus sorry three plus one four हो गया, और ये के प्लस टू का होल स्क्वायर बन रहा है और यही हमें प्रूफ करना था। तो इस तरीके से बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी क्या हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको करवा देता हूँ बच्चों इसका फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। देखो वो भी सिंपल है एकदम, इसके जैसा ही है, आप खुद भी कर सकते हो। हाँ जी देखो बच्चों fourteen number question we have, fourteen number question है बच्चों हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन सीरीज है बच्चों हमारे पास one plus one by one, one plus one by two, dash dash multiply में ही है बच्चों सीरीज, एक स्टेप और लिखा है उन्होंने, one plus one by three dash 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 one plus one by n equal n plus one. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बच्चों, देखो ध्यान से, एन की जगह सबसे पहले वन पुट करते हैं राइट हैंड साइड में, तो बच्चों वन प्लस वन क्या बन गया टू, और ये फर्स्ट स्टेप देखो one plus one by one ये भी टू ही है, तो बच्चों ये ट्रू आ गया। हाँ जी, एन इक्वल के के लिए क्या करेंगे बच्चों, इस स्टेप में one plus one by one, one plus one by two, one plus one by three dash dash one plus one by k equal k plus one. और क्या बताया था, क्या लिखेंगे बच्चों, लेट इट इज ट्रू, माना यह सत्य है। इक्वेशन वन, वन के लिए बच्चों अगर प्रूफ हो गया तो उसके नेक्स्ट के के लिए हम लेट कर लेते हैं, मान लेते हैं, और के प्लस वन के लिए प्रूफ कर देते हैं। तो बच्चों के प्लस वन वाला स्टेप कैसे लिखेंगे, के वाला स्टेप तो लिखना ही है। हाँ जी, dash dash one plus one by k. अब इससे नेक्स्ट स्टेप क्या लिखेंगे बच्चों, मल्टीप्लाई में लिखेंगे ना, क्योंकि मल्टीप्लाई में सीरीज है।
अब देखिए बच्चों, आप k प्लस वन वाला स्टेप लिख दिया है मैंने, इसे ध्यान से देखिए। K प्लस वन वाले स्टेप में बच्चों हम क्या करेंगे, ये जो k वाला स्टेप है यहाँ तक ये तो सेम लिखेंगे, लेकिन इसके साथ मल्टीप्लाई में कौन सा स्टेप लिखेंगे, नेक्स्ट स्टेप। इससे नेक्स्ट स्टेप क्या बनेगा बच्चों, वन प्लस वन अपॉन में k की जगह क्या पुट कर देंगे, k प्लस वन। और इतने स्टेप की बच्चों वैल्यू हमारे पास इक्वेशन वन से क्या है, k प्लस वन, ये मैंने पुट कर दी और ये स्टेप लिख दिया। इस स्टेप में बच्चों k प्लस वन एल सी एम आएगा, k प्लस वन वन से मल्टीप्लाई होगा k प्लस वन और ये plus one as it is, तो k प्लस टू बन जाएगा बच्चों। k प्लस वन तो k प्लस वन से कैंसिल हो जाएगा, k प्लस टू बन गया। अब बच्चों हमारे पास आंसर क्या आना चाहिए था, मैंने आपको बताया था कि राइट हैंड साइड में n की जगह k प्लस वन पुट करने पर k प्लस टू बनेगा ये, और वही हमारा आंसर होगा। लास्ट में क्या लिख देंगे, for k belongs to n, n belongs to n, P M I is proved. तो बच्चों इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 14 कंप्लीट हो चुका है। इसका 15 और 16 और 17 तीन क्वेश्चन बच्चों आप प्रीवियस पैटर्न पे ही है, क्योंकि प्लस में ही सीरीज चल रही है, आप खुद भी कर सकते हो। अगर किसी बच्चे का डाउट हो इनमें से कोई, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाउट लिख सकते हो। और इससे नेक्स्ट वीडियो में बच्चों मैं आपको 18 टू 24 क्वेश्चंस जो है इसके जो डिफरेंट पैटर्न पे है उनमें से आपको क्वेश्चंस करवा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो बच्चों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अपने कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.